दोज़ार चौबीस के संग्राव में वार पलटवार का दौर जारी है चौथे चरंड से पहले यूपे के दो सबसे बड़े विपक्षी चहरों मायवती और अखलेश यादव में ठन गई है दोनों निताओं के बीच ट्वीटर वार चल रहा है ब्यानबाजी चल रही है और स चौबीस के चक्रवियू में मायवती वर्सिज अखलेश आकाश का डिमोशन अखलेश का इमोशन कहा तो बीजेपी बंपर प्रचार में जुटी है कहा विपक्ष आपस में ही लड़ाई लड़ रहा है मायवती ने अपने भतीजे आकाश अनन्द से पद क्या वापस लिया सपा और कॉंग्रेस को तगड़ा दर्ध होने लगा पहले अखलेश यादव का बयान सुनिये फिर पूरी कहानी बताते हैं मैं अपील करूंगा समिधान बचाने के लिए लोगतन बचाने के लिए कोई भी अपना बोट खराब न करें भाटी जन्ता पार्टी से सीधा मुकाबला समाजबादी लोग कर रहे हैं मैं तमाम बहुजद समाज के लोगों से और तमाम वो लोग जो बाबा साब के रास्ते पे चलते हैं उन सबसे मैं अपील करता हूँ कि अपना बोट न खराब करें शुनाओं में लोगतन को बचाने के लिए बाबा साब भीरों मेडिया जी का समिधान बचाने के लिए आरच्छन बचाने के लिए सिच्छा को बचाने के लिए समाजवादियों की मदद करें आकाश आनन्द को लेकर सपा बस्पा में छिड़े वाक यूद की शुरुवात अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद हुई फिर क्या था मायवती ने भी पलटवार करने में देरी नहीं लगाई अखिलेश यादव ने लिखा था कि विफलता के चलते बीएसपी संगठन में बदलाव किया गया है तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा घोर दलित विरोधी सपा को चिंता करने की जरूरत नहीं है अखिलेश यादव ने लिखा कि बीएसपी के परंपरागत समर्थक इंडिया के साथ हैं तो मायवती ने जवाब दिया कि सपा केवल यादव परिवार की चिंता करें बीएसपी की चिंता की उन्हें जरूरत नहीं अखिलेश यादव ने लिखा कि तीन चरणों में बीएसपी की एक भी सीट नहीं आ रही और चोथे चरण में भी कोई उम्मीद नहीं तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा कि सपा का चाल चरितर चेहरा जबरदस्त दलित विरोधी है। अखिलेश यादव ने लिखा कि बाजी ब्येसपी के हाथ से निकल चुकी है। तो मायवती ने जवाब दिया कि प्रमोशन में आरक्षन खत्म करने वाली पार्टी को माफ करना मुश्किल। अखिलेश यादव ने ब्येसपी का नाम लिये बिना लिखा कि बोटर अपना वोट खराब ना करें और इंडिया गटवंदन को बोट दें। तो मायवती ने पलटवार किया कि जातिवादी सोच के कारण सपा सरकार में जिलों रिश्विध्यालों के नाम बदले गए। यानि जो लड़ाई आकाश आनंद के डिमोशन से सुरू हुई सपा बसपा के बीच वो जंग जातिवाद, आरक्षन और यादव परिवार तक पहुँच गई। हाला कि अखिलेश यादव के अलावा उनके नेता भी ब्येसपी पर वार कर चुके हैं। बहुजन समाज के कौरडिनेटर रहे आकाश आनंद जी ने बीजेपी के उपर हमला किया, यह उनका हमला भाजपा के साथ साथ बसपा को भी नागवार लगा, और चुकि बीच पी का जो लोगों के अंदर परसिप्शन है, यही है कि बीच परदे के पीछे से बीजेपी को सपोर्ट कर रहे है, लेकि यह किसी भी राजनितिक दल का फैसला होता कि किसको पदादिकारी बनाना या हटाना है, इस पे समाजवदी पार्टी को कोई टिपली नहीं करनी है, लेकिन वो आकाश आनंद जो बसपा के उत्तर दिकारी से, वो आकाश आनंद जो लगातार ये सवाल उठा रही है कि भाशपा और बसपा का आगोशित गड़बंदन है, बसपा को मानेवर काशी राम जी के बताय हुए राश्टे से बटक चुकी है, इसलिए जनता बहुत आस और उमीद के साथ समाजवदी पार्टी के तरफ देख रही है, कुल मिलाकर ये लड़ा सपा की और से क्या जवाब आता है?